हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं class 8 rs Aggarwal की मैथ्स की बुक का एक्सरसाइज 6C। पिछली वीडियो में मैंने आप लोग को एक्सरसाइज 6B के प्रॉब्लम को समझाया था और आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं 6C के प्रॉब्लम्स को, ठीक है। इस एक्सरसाइज में मेनली हम लोग को करना है डिवाइड, यानी कि भाग करना है, ठीक है। एक आपका पोली-, दिया हुआ है पॉलिनोमियल, उसको दूसरे पॉलिनोमियल से भाग लगाना है, मतलब कि यहाँ पर मोनोमियल है उसको मोनोमियल से भाग लगाना है। अगले केस में आपको यहाँ पर आपको ट्रिनोमियल दिया गया है उसको एक मोनोमियल से भाग लगाना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपका ट्रिनोमियल है इसको बाइनोमियल से भाग लगाना है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर आपको ट्रिनोमियल से आपको क्या करना है, क्वाड्रिनोमियल से भाग लगाना है, मतलब इस तरीके से आपको पॉलिनोमियल का भाग आपको करना है, ठीक है। ये आपका अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है जिसमें आपको भाग करना है और यहाँ आपको क्वोशेंट और रिमाइंडर पता करना है। उसी तरीके से यहाँ पर आपको डिवाइड करना है, ठीक है। आपका पहला क्वेश्चन है डिवाइड करना है। पहला में फर्स्ट आपका है twenty four x square y cube और इसको डिवाइड करना है थ्री एक्स वाई से, ठीक है। तो आप क्या कीजिएगा इसको, ये मैंने लिख दिया है क्वेश्चन, बट नेक्स्ट क्वेश्चन से मैं ये इस तरीके से नहीं लिखूंगा, ये आपके बुक में दिया ही हुआ है। करना क्या आपको twenty four x square y cube में भाग लगाना है थ्री एक्स वाई से। तो इसको कैसे बनाएंगे हम लोग, twenty four x square y cube लिखेंगे और नीचे में लिखेंगे थ्री एक्स वाई, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, देखिए यहाँ पे आप इसको जैसे 24 है ना, तो 24 को 3 से भाग लगाइए, कितना आ जाएगा 8। तो इसको आप ऐसे कर सकते हैं कि देखो ट्वेंटी फोर बाई थ्री कर दीजिए और ये आपका जो है ना, इसको आपको करना क्या है, x का पावर 2 है, x का पावर 1 है, तो इसको लिख सकते हैं x का पावर 2 माइनस वन और y का पावर आपके पास 3 ऊपर में है, नीचे में 1 है, तो 3 माइनस वन, थ्री से थ्री एट ज़ा कट जाएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा एट एक्स का पावर 2 में से 1 माइनस करेंगे 1 ही आएगा, y में से, अ, y पर पावर कितना हो जाएगा, 3 में से 1 माइनस करेंगे 2, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप सवाल को बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है और ऐसे बनाना ही है, लेकिन आप इसको थोड़ा शॉर्ट भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, देखो इसको मैं दूसरा सवाल बताता हूँ। दूसरा सवाल में मैं आपको वो तरीका बताता हूँ जिसमें आपको इतना लंबा प्रोसेस नहीं करना है, करना यही काम है बट प्रोसेस थोड़ा सा छोटा होगा। क्या करना है, तो thirty six x y z square है और नीचे में आपका हो जाएगा माइनस नाइन एक्स जेड, ठीक है, एक्स जेड ऐसे, ठीक। तो अब करना क्या होगा, नौ चौका छत्तीस कर दीजिएगा और यहाँ x है तो x x कैंसिल हो जाएगा और z है ना, तो देखो यहाँ z स्क्वायर है, यहाँ z का पावर 1 है, तो क्या हो जाएगा Z से ये जो स्क्वायर है ये हट जाएगा। क्यों हटेगा? क्योंकि ऊपर में दो था, नीचे में एक था, तो दो में से एक गया, एक बचेगा, तो z का पावर वन होना चाहिए, इसलिए मैंने इसको हटा दिया। अगर यहाँ तीन होता, सपोज that यहाँ पर तीन लिखा होता, तो हम क्या करते, इसको काटते और इस तीन को यहाँ पर जो तीन होता है उसको काट के दो कर देते। क्यों? क्योंकि तीन ऊपर में है, नीचे में एक है, तीन में से एक गया दो, तो ऊपर में दो बचेगा। तो यही काम करेंगे, लेकिन इसे शॉर्ट से कर, कर सकते हैं। और यहाँ पर आपका फोर और वाई जेड, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, फोर वाई जेड। लेकिन यहाँ चूंकि एक माइनस था नीचे में, इसलिए यहाँ पर आपको माइनस लगा देना है। तो इस तरीके से भी आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तीसरा क्वेश्चन आपका है माइनस बहत्तर x square y square z, और इसको डिवाइड करना है माइनस बारह एक्स वाई जेड से। तो क्या करेंगे, माइनस बहत्तर x square y square z by minus बारह एक्स वाई जेड। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो बारह छक्के बहत्तर तो आपका कट जाएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, और इस x से ये स्क्वायर हट जाएगा, इस y से ये स्क्वायर हट जाएगा, और z से z कैंसिल हो जाएगा। तो बचेगा क्या, six x y, six x y, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन फिर मैं आपको जो पहला प्रोसेस मैंने बताया था उससे बता देता हूँ, ताकि आप कंफ्यूज नहीं हो कि हमें देखो six fifty six M N P square और नीचे में है यानी कि डिवाइड में यहाँ पर था सेवन एम एन पी, तो करेंगे क्या, फिफ्टी सिक्स बाई सेवन कर देंगे, ठीक। और m का पावर देखो m ऊपर भी है नीचे भी है, तो m का पावर क्या हो जाएगा वन, और नीचे भी क्या है वन, तो वन माइनस वन हो गया। N का पावर क्या हो जाएगा वन माइनस वन, पी का पावर क्या हो जाएगा टू माइनस वन, कट जाएगा सात अट्ठे छप्पन, तो माइनस आठ, m का पावर क्या हो गया ज़ीरो, उसके बाद क्या हो जाएगा n का पावर हो जाएगा ज़ीरो, p का पावर हो जाएगा वन, तो यानी कि ये हो जाएगा माइनस एट, किसी भी नंबर का पावर ज़ीरो होगा तो वन ही हो जाएगा, यहाँ भी वन, तो वन वन हो जाएगा, वन इंटू वन वन ही होगा, तो इसको छोड़ दीजिए, और p जो है p का पावर वन यानी कि p आ जाएगा, तो माइनस आठ पी ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, करना वही काम है, बस थोड़ा थोड़ा आपको, तो इसमें आपका जो पहला का चौथा चार क्वेश्चन था ये मैंने हल कर दिया है। अब हम लोग चलते हैं सेकंड क्वेश्चन को, जिसमें आपको कहा जा रहा है डिवाइड करने के लिए। तो सेकंड क्वेश्चन का जो फर्स्ट है उसमें आपका दिया हुआ है five m cube minus thirty m square plus forty five m, और इसको डिवाइड करना है फाइव एम से, बटा फाइव एम। क्या बन जाएगा यहाँ पर देखो, कि आप ऐसे करना, five m cube by five m minus thirty m square by five m और plus forty five m by five m. अब यहाँ पर वैसे ही काटो, पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, एम से तीन को हटा के दो कर दो, पाँच छक्के तीस हो जाएगा, इस एम से ये दो हट जाएगा, ठीक है, और पाँच नवा पैंतालीस हो जाएगा और एम से एम कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या आपका, यहाँ पर एम स्क्वायर हो जाएगा, उसके बाद आपका यहाँ पर सिक्स एम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ स्क्वायर हटाए तो एम तो बचा ही हुआ है, प्लस नाइन, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है ना, बात समझ में आ गई। चलिए इसी का जो सेकंड क्वेश्चन है उसको देखिए, आठ x square y square minus six x y square plus दस x square y cube by two x y, क्या हो जाएगा, आठ x square y square by two x y minus six x y square by two x y plus ten x square y cube by two x y. समझ गए ना, ये सबके बट्टे में है, सबके डिनोमिनेटर में है, इसलिए हमने सबको अलग अलग कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ कटेगा, टू फोर ज़ा एट काट दो, इस एक्स से ये स्क्वायर हट जाएगा, इस वाई से ये स्क्वायर हट जाएगा, दो तिया छः हो जाएगा, और एक्स से एक्स वाई से वाई कैंसिल हो गया, दो पंचे दस, इस एक्स से ये स्क्वायर हटेगा और वाई से यहाँ पर जो थ्री लिखा हुआ है ना ये हट के ये टू आ जाएगा, क्या बन जाएगा यहाँ पर, अब आराम से यहाँ पर लिख दीजिए आप फोर एक्स वाई, क्योंकि स्क्वायर हट गया तो सिर्फ एक्स वाई बचा, माइनस तीन वाई, क्योंकि यहाँ से वाई जो हमने हटाया, सॉरी यहाँ पर क्या है एक्स एक्स कटा था वाई से, यहाँ वाई स्क्वायर भी है, ठीक है, तो इसलिए स्क्वायर हटेगा, वाई तो रह जाएगा, प्लस दो पंचे तो यहाँ पाँच हो गया, और ये ये कैंसिल हो गया एक्स, और यहाँ पे था क्या आपका एक्स का पावर टू था ना, ये टू था, एक्स का पावर टू, तो यहाँ से इस एक्स से ये हट जाएगा और वाई से ये, तो ये हो जाएगा आपका एक्स वाई स्क्वायर, क्योंकि तीन हटा के दो लिखा था, ये आंसर हो गया, ठीक है। चलिए उसके बाद जो इसका अगला क्वेश्चन है उसको देखिए, तीसरा में आपको है nine x square y minus छः एक्स वाई प्लस बारह एक्स वाई स्क्वायर, इसको डिवाइड करना है माइनस थ्री एक्स वाई से, तो लिख दीजिए माइनस थ्री एक्स वाई, क्या हो जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर वाई ये लिखा, इसके नीचे आपको माइनस थ्री एक्स वाई रखना है, फिर ये लिखना है माइनस सिक्स एक्स वाई, और इसके नीचे आपको ये रखना है माइनस थ्री एक्स वाई, उसके बाद आपको रखना है प्लस बारह एक्स वाई स्क्वायर, और इसके नीचे आपको रखना है माइनस थ्री एक्स वाई, ठीक है, सबके नीचे रख दिया। अब देखो क्या हो जाएगा, वाई से वाई तो कैंसिल हो जाएगा, एक्स से ये स्क्वायर हट जाएगा, तीन से तीन तीन नौ हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखो तीन दूनी छः तो आ जाएगा आपका, एक्स से एक्स कैंसिल, वाई से वाई कैंसिल, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा, एक्स से एक्स कैंसिल, वाई से ये स्क्वायर कैंसिल, तो बचेगा क्या आपका, ये माइनस लगाइए और यहाँ लिखिए थ्री एक्स बस, क्योंकि वाई तो कैंसिल हो गया। उसका देखो माइनस इधर है और ये वाला माइनस, तो दोनों मिलके क्या बन जाएगा, प्लस टू, और तो कुछ है नहीं, एक्स वाई था कैंसिल हो गया तो प्लस टू हो जाएगा। और यहाँ देखो ये माइनस ये प्लस मिलके माइनस बन गया फोर, और ये तो एक्स एक्स कैंसिल हो गया, वाई का वाई से ये स्क्वायर हटा है ना, वाई तो बचा हुआ है, तो यहाँ हो जाएगा फोर वाई, ये हो गया आपका आंसर। चौथा क्वेश्चन में क्या है आपके, बारह एक्स चार प्लस आठ x cube minus six x square, और इसको डिवाइड करना माइनस दो एक्स स्क्वायर से, माइनस टू एक्स स्क्वायर से, क्या बन जाएगा, बारह एक्स चार बटा minus two x square plus eight x cube by minus two x square minus six x square minus two x square. तो x square x square cancel हो गया, एक्स स्क्वायर से यहाँ ये हट जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक्स का पावर थ्री हो गया, इधर एक्स का पावर टू है, तो एक्स स्क्वायर से ये हट जाएगा, एक एक्स बच जाएगा। एक्स स्क्वायर से इसको हटाइएगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ देखो दो छक्के बारह, दो चौके आठ, दो तिया छः, क्या बन जाएगा, माइनस छः, एक्स का पावर कितना है, यहाँ था एक्स का पावर दो और ये एक्स का पावर फोर था, तो कट के तो कितना आ गया, एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है, plus minus minus four x और माइनस माइनस प्लस तीन, बस ये तीन ही रखना है, ठीक है, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। तो फोर्थ क्वेश्चन भी आपका हल हो चुका है। अब जो क्वेश्चन है इसमें, इसमें आपको क्वोशेंट के साथ साथ रिमाइंडर भी पता करना है। यहाँ पे तो क्वोशेंट ये तो एग्जैक्टली डिवाइड हो गया, लेकिन अब जो आएगा उसमें क्वोशेंट भी आएगा और रिमाइंडर भी आएगा। जैसे कि पहला क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री, थ्री का जो फर्स्ट है उसमें क्या है, नहीं थ्री है सिर्फ, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है माइनस फोर एक्स है, और उसके बाद आपके पास कितना है, प्लस फोर, और इसको डिवाइड करना है आपको x माइनस टू से, तो बटा x माइनस टू करके भी कर सकते हो आप, लेकिन इसमें फैक्टराइज करना पड़ेगा, वो अभी आपको आता नहीं है। तो आप करोगे क्या, इसको इस तरीके से भाग लगाओगे x माइनस टू से। अब इस तरह का भाग आपने शायद पहले किया हो या नहीं किया हो, इसलिए मैं आपको पूरा बेसिक से इसको बता देता हूँ, ठीक है। करना क्या आपको, इस प्रोसेस जो आपने ऊपर में बनाया ना उसी का इस्तेमाल करके इसको भाग करना है। कैसे करना है देखिए, यहाँ पर सबसे पहली चीज़ आपको ये देखनी है कि यहाँ क्या है, पहले नंबर पे एक्स स्क्वायर है, पहला टर्म आपका एक्स स्क्वायर है, और यहाँ क्या है, एक्स है, तो एक्स स्क्वायर में एक्स से भाग लगाइए, ठीक है। ये आपको सिर्फ स्टार्टिंग में ऐसा करना है, जब आप सीख जाएंगे तो आप खुद से ये करने की जरूरत है, आप तुरंत समझ जाएंगे कि यहाँ पे क्या होगा। तो एक्स स्क्वायर में एक्स से भाग लगाओगे तो क्या होगा, यहाँ पे पावर में वन है ना, ऊपर में टू है, तो बराबर क्या हो जाएगा, एक्स का पावर हो जाएगा टू माइनस वन, यानी कि एक्स आ जाएगा। यानी कि एक्स स्क्वायर चाहिए मुझे तो एक्स को एक्स से गुना करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ एक्स है, मुझे एक्स स्क्वायर चाहिए तो हमें एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। तो अब यहाँ पे जो आएगा ना वो मुझे पता चल गया क्या आएगा, एक्स आएगा। अब इस एक्स से क्या करना है, इस दोनों को मल्टीप्लाई करना है, सिर्फ इसको मल्टीप्लाई नहीं करना है, इस दोनों को। तो x को x से मल्टीप्लाई कीजिएगा एक्स स्क्वायर आएगा, और टू को x से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो टू एक्स आ जाएगा। लेकिन यहाँ चूंकि माइनस है इसलिए माइनस का साइन हम देंगे, टू एक्स लिखेंगे। अब बच्चों एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, जब आप भाग करते हो ना, नॉर्मल भाग करते हो, जैसे मान लो सपोज दैट यहाँ पर नौ और तीन है, अब इसको दो से भाग लगा तो दो चौके आठ होता है, तो क्या करते हो, ये नौ में से आठ माइनस करते हो ना, तो वैसे ही यहाँ पर आपको क्या करना है, माइनस करना है। तो एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, तो यहाँ माइन, ये इसके पीछे क्या है, प्लस है ना, तो ये प्लस और यहाँ माइनस हो जाएगा, और यहाँ माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। कौन सा माइनस, यहाँ तो एक माइनस है, कौन सा माइनस मैंने मिलाया, तो यही जो घट, जो भाग करते हैं तो माइनस करते हैं ना, सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो ये वाला माइनस, यानी कि ये जो माइनस हम करेंगे ये माइनस और इसके पीछे जो टू एक्स के पीछे माइनस है ये प्लस हो गया। अगर आपको नहीं समझ में आया तो ऐसे देखिए, माइनस फोर एक्स है ऊपर में, नीचे में है माइनस टू एक्स, हमें क्या करना है, इसमें से इसको घटाना है ना, तो हम माइनस का चिन्ह देंगे, तो क्या हो जाएगा, minus four x minus minus plus होगा टू एक्स, तो टू एक्स के पीछे क्या था, माइनस, अब क्या हो गया, प्लस, तो इसलिए मैंने टू एक्स के पहले माइनस था प्लस कर दिया। आपको क्या करना है, सिंपल, जब भी ऐसा काम करोगे तो जो साइन रहेगा उसका उल्टा यहाँ पे कर देना, प्लस रहेगा माइनस कर देना, माइनस रहेगा प्लस कर देना। मैंने रीज़न समझा दिया। अब माइनस है कैंसिल हो जाएगा, यहाँ माइनस फोर एक्स यहाँ प्लस टू एक्स, तो minus four x plus two x कितना हो गया, माइनस टू एक्स, और ये प्लस फोर यहाँ पर से उतार दो, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ माइनस टू एक्स आ गया, यहाँ पर एक्स आ गया, तो एक्स को किससे गुना करोगे तो माइनस टू एक्स आएगा। माइनस टू एक्स लाने के लिए एक्स को किससे मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बनेगा, माइनस टू, यानी कि यहाँ पर आपको रखना होगा माइनस टू। अब माइनस टू से एक्स को गुना कीजिएगा तो माइनस टू एक्स आएगा, माइनस टू को माइनस टू से गुना कीजिएगा तो प्लस फोर आ जाएगा। अब देखो माइनस है तो प्लस कर दो, प्लस है तो माइनस कर दो, minus two x plus two x cancel हो जाएगा, plus four minus four cancel हो गया, तो आपका आंसर कितना आ गया, एक्स माइनस टू। तो यहाँ पर लिखिएगा quotient is equal to x minus two, और रिमाइंडर क्या है आपका, कुछ नहीं तो जीरो, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपका कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर में आपको एक्स स्क्वायर माइनस फोर है और इसको भाग करना है एक्स माइ एक्स प्लस टू से, तो वैसे ही करेंगे, एक्स है तो इसको क्या किस चीज़ से गुना करोगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, एक्स से गुना करेंगे तो एक्स इंटू एक्स कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है आपको कि यहाँ एक्स है इधर टू है, तो टू को एक्स से गुना करोगे क्या होगा, टू एक्स होगा, प्लस टू एक्स, ठीक है। अब देखो यहाँ माइनस करोगे, इसके पीछे प्लस है तो माइनस कर दो, कैंसिल हो गया। अब देखो ये क्या हो गया, टू एक्स माइनस में आ गया ना, टू एक्स के पहले क्या है, माइनस हो गया, प्लस नहीं है अब माइनस हो गया, तो क्या हो जाएगा माइनस टू एक्स, क्योंकि फोर में से तो घटेगा नहीं तो इसको माइनस टू एक्स लिख देना है, और ये माइनस फोर जो है इसको आपको उतार देना है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस टू एक्स है ना, एक्स को मल्टीप्लाई करोगे माइनस टू से तो ये हो जाएगा minus two x plus minus minus four, two two ज़ा फोर हो गया, प्लस प्लस कैंसिल जीरो।
तो यहाँ पर क्वोशेंट हो गया एक्स माइनस टू और रिमाइंडर हो गया ज़ीरो, ठीक है। देखो यहाँ पे अगर आप कंफ्यूज करोगे ना ऐसे कि ये, ये जैसे टू एक्स हो गया, यहाँ प्लस में था हमने माइनस दिया और यहाँ हमने लिख दिया माइनस टू एक्स, तो अगर आप कंफ्यूज हो ना तो इसको ऐसे लिख, एक्स स्क्वायर माइनस फोर है ना, तो इसको ऐसे लिख देना एक्स स्क्वायर प्लस या माइनस कुछ भी लगा दो, ठीक है, plus zero x minus four. अब बोलोगे सर ये कहाँ से आया, तो देखो इधर एक्स का पावर टू है, इधर एक्स का पावर वन है, लेकिन एक्स का पावर यहाँ पर वन तो दिया नहीं हुआ है, तो हमने जीरो लगा दिया, ठीक है, जीरो इंटू एक्स का पावर वन, और यहाँ एक्स का पावर तो जीरो हो गया। तो इस तरीके से लिखोगे तो आप कंफ्यूज नहीं होगे और आपका आसानी से बन जाएगा, वरना आप ऐसे भी अगर समझ गए हो तो ऐसे ही बना लेना, ठीक है। चलिए उसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, उसको देखो। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में क्या है, x square plus twelve x plus पैंतीस और इसको भाग लगाना है एक्स प्लस सेवन से। क्या हो जाएगा यहाँ पर, इधर एक्स है तो आपको करना क्या होगा, यहाँ एक्स स्क्वायर लाने के लिए एक्स से मल्टीप्लाई करना है। तो अब एक्स को इस दोनों से मल्टीप्लाई करो, क्या हो जाएगा, एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक्स को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन एक्स हो जाएगा। माइनस करेंगे, यहाँ माइनस करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, बारह में से सात गया, पाँच एक्स होगा प्लस पैंतीस, क्या हो जाएगा, पाँच एक्स लाने के लिए एक्स को किससे मल्टीप्लाई करोगे, पाँच से, तो पाँच एक्स हो जाएगा और पाँच को सात से गुना करोगे तो पैंतीस हो जाएगा। अब क्या होगा, माइनस माइनस, तो ये कैंसिल ये कैंसिल, जीरो बच गया, तो क्वोशेंट आपका हो जाएगा एक्स प्लस पाँच और रिमाइंडर आपका हो गया जीरो। समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, छठे क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है आपसे कि पंद्रह x square plus x minus छः को भाग लगाना है थ्री एक्स प्लस टू से। तो यहाँ भी आपको क्या करना है, थ्री एक्स है और इधर पंद्रह एक्स स्क्वायर है। आपको अगर आ, सोचने में ये हो कि क्या होगा, पंद्रह एक्स स्क्वायर और यहाँ थ्री एक्स थ्री एक्स है, तो कैसे करेंगे, तो देखो यहाँ पर पंद्रह एक्स स्क्वायर है ना, और इसमें भाग लगाना है थ्री एक्स से, तो तीन पंचे पंद्रह हो गया, एक्स से ये स्क्वायर इसका हट गया, तो पाँच एक्स, यानी कि आपको पाँच एक्स लगाना पड़ेगा पाँच एक्स से। तो पाँच एक्स रखिए यहाँ और इधर तीन एक्स प्लस दो से मल्टीप्लाई कीजिए, तो पाँच तिया पंद्रह हो गया और एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई कीजिएगा एक्स स्क्वायर आ जाएगा। फिर दो को पाँच से गुना कीजिएगा तो दस हो जाएगा, दस एक्स, यानी कि पाँच एक्स को दो से दस एक्स हो गया। प्लस है माइनस कर दो, प्लस है माइनस कर दो, कैंसिल करना है। फिर प्लस एक्स है माइनस दस एक्स है, तो ये हो जाएगा माइनस नौ एक्स, ये सब आपको पहले से पता है। माइनस छः, अब यहाँ माइनस नौ एक्स है, यहाँ तीन है, तो किससे गुना करोगे, माइनस तीन से गुना करने पर माइनस नौ एक्स मुझे मिल जाएगा। माइनस तीन को दो से गुना कीजिएगा तो माइनस छः आ जाएगा, प्लस प्लस कैंसिल कैंसिल हो गया, ठीक है। तो क्वोशेंट आपका फाइव एक्स माइनस थ्री और रिमाइंडर आपका जीरो हो गया, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर सिक्स मैंने आपको समझा दिया है और इसके जो आगे के क्वेश्चन हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन से लेकर जो फिफ्टीन तक का क्वेश्चन है इसको मैं अगली वीडियो में समझाऊंगा, ठीक है। ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो गई है, आप लोग भी थक जाते हैं, एक कंटिन्यू एक वीडियो को नहीं देख पाते हैं, ठीक है। तो अभी सिक्स सी का मैंने वन से लेकर जो सेवन तक, सॉरी सिक्स तक मैंने बता दिया, सेवन से फिफ्टीन आगे को एक वीडियो में बताएंगे, ठीक है। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो, और कोई डाउट अगर है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना ध्यान रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी बच्चों का बहुत बहुत शुक्रिया।